हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि ICICI bank में अपने लिए एक ऑनलाइन जीरो बैलेंस अकाउंट कैसे ओपन करते हैं। यहां पर अगर आप ICICI bank में अकाउंट ओपन करते हैं तो इसमें आपको एक माइंड डेबिट कार्ड इशू किया जाता है, जो कि बैंक की ओर से यहां पर वर्चुअल और फिजिकल दोनों रूप में प्रोवाइड किया जाता है। फिजिकल जो आपका कार्ड है यहाँ पर with in ten days fifteen days के अंदर आपको आपके घर पर डिलीवर कर दिया जाता है, और जो वर्चुअल कार्ड है आपके आई मोबाइल ऐप, जो इसकी मोबाइल बैंकिंग की ऐप होती है, उसमें आपको देखने को मिल जाता है। इस अकाउंट में यहाँ पर आपको चेकबुक की फैसिलिटी मिल जाती है, साथ ही यहाँ पर आपको ईमेल पर ई स्टेटमेंट, यहाँ पर यूपीआई की फैसिलिटी मिल जाती है, जिसे कि आप गूगल पे, फ़ोन पे का यूज कर सकते हैं। इस अकाउंट में यहाँ पर आपको नेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग की आई मोबाइल ऐप आती है, आप उसका यूज कर सकते हैं। साथ ही इस अकाउंट में यहाँ पर आपको क्रेडिट कार्ड की फैसिलिटी मिल जाती है, जिससे कि अगर आप क्रेडिट कार्ड में इंटरेस्ट रखते हो तो उसकी फैसिलिटी आपको इस अकाउंट में देखने को मिल जाती है। साथ ही अगर आप अभी ICICI bank में अकाउंट ओपन करते हैं तो अभी आपको फ्लिपकार्ट, अमेजॉन पर ऑफर देखने को बहुत सारे मिल जाएंगे। जैसे कि अगर आप फ्लिपकार्ट से शॉपिंग करते हैं तो वहाँ पर आपको पाँच हज़ार तक का कैशबैक देखने को मिल जाएगा। ICICI bank का डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड आपके पास अवेलेबल है तो तो अभी आपके लिए सबसे बेस्ट टाइम हो सकता है ICICI bank में अपने लिए एक अकाउंट ओपन करना, जो कि अकाउंट है जीरो बैलेंस अकाउंट है, आपको कोई भी बैलेंस मेंटेन करने की आवश्यकता नहीं है। इस वीडियो के अंदर मैंने कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी हुई है, यानी कि प्रोसेस बताया हुआ है कि कैसे हम इस बैंक में एक अपने लिए जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन कर सकते हैं। साथ ही जब आप अकाउंट ओपन कर लेंगे, इंस्टेंटली यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर मिल जाएगा। आफ्टर वीडियो केवाईसी या वीडियो केवाईसी की फैसिलिटी मिल जाती है। तो चलिए हम बिना देरी करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को भी लाइक कर सकते हैं। चलिए अब हम इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
सिंपली यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं हूँ अभी ICICI bank के माइन अकाउंट वाले वेबसाइट पर। इसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो सके। अकाउंट ओपन करने वाले हैं इसलिए डायरेक्ट हम अप्लाई नाउ पर क्लिक करते हैं बिना देरी किए हुए। उसके बाद यहाँ पर वेबसाइट रिलोड लेता है। पर वेबसाइट रिलोड ले लिया है एंड ऊपर के साइड में यहाँ पर आपको इंस्टामाइन सेविंग अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर आपको अपना टेन डिजिट का मोबाइल नंबर एंड यहाँ पर ईमेल आईडी फिल कर देनी है। यहाँ पर आप ध्यान में रखेंगे कि यही मोबाइल नंबर और यहाँ पर ईमेल आईडी आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक हो जाएगा एंड आपके आधार कार्ड से लिंक जो मोबाइल नंबर है उसी को यहाँ पर एंटर करना है। एंड नीचे के साइड में यहाँ पर आपको अपनी परमानेंट अकाउंट नंबर यानी कि पैन नंबर को फिल कर देना है। एंड यहाँ पर बताया जाता है कि अपने फिजिकल पैन कार्ड को भी हाथ में लेकर रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर अकाउंट ओपन होने के बाद आपका वीडियो केवाईसी किया जाएगा। तो चलिए यहाँ पर मैं फटाफट से अपनी सारी डिटेल को फिल कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने सारी डिटेल को फिल कर दी है। अब यहाँ पर आपको नीचे के साइड में एक कंटिन्यू का बटन देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपकी डॉक्यूमेंट को वेरीफाई किया जाता है। इस प्रोसेस को होने में कुछ टाइम लगता है, इसलिए आपको वेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं हमारा प्रोसेसिंग हो चुका है।
अब यहाँ पर हमारे से mobile number, email ID verification किया जाता है, जो कि आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों पर एक ओटीपी सेंड किया जाता है। आप किसी भी ओटीपी को एंटर कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे को ओटीपी रिसीव हो चुका है। चलिए मैं यहाँ पर डायरेक्ट ही इंटर कर देता हूँ, लाइव है आपके सामने। यहाँ पर मैंने ओटीपी को फिल कर दिया है।
उसके
यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं हमारा चेकआउट किया जाए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे से यहाँ पर आधार नंबर मांगा जाता है, तो यहाँ पर आपको अपनी आधार डिटेल को फिल कर देनी है, जो भी यहाँ पर आपका आधार नंबर है। आधार नंबर फिल कर देने के बाद यहाँ पर आपसे नीचे की साइड में बताया जाता है कि यहाँ पर ICICI bank की ओर से यहाँ पर आधार से रिलेटेड एक कुछ इन्फॉर्मेशन दी जाती है एंड एक O T P based e K Y C वाला अकाउंट है। यहाँ पर आपको प्रोसीड के बटन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करके एंड प्रोसीड कर देना है। उसके बाद यहाँ पर रिलोडिंग होता है। रिलोडिंग कंप्लीट हो जाने के बाद यहाँ पर आपकी आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाता है, जो कि आपका शुरू में जो अपने मोबाइल नंबर एंटर किया हुआ था उसी पर एक ओटीपी जाता है आधार से लिंक मोबाइल नंबर पर। यहाँ पर मेरे को ओटीपी रिसीव हो चुका है। चलिए मैं ओटीपी को यहाँ पर इंटर कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने ओटीपी को फिल कर दिया है। उसके बाद से चले मैं कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देता हूँ। कंटिन्यू पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं उस उसके बाद से अब यहाँ पर हमारे से कुछ आपकी पर्सनल डिटेल ली जाती है, जो कि यहाँ पर आपको शेयर करनी होती है। सबसे पहले यहाँ पर मैरिटल स्टेटस के बारे में पूछा जाता है। अगर आप मैरिड पर्सन हैं, आपकी शादी हो चुकी है तो मैरिड पर क्लिक करेंगे। अगर आप सिंगल हैं तो यहाँ पर सिंगल पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद से यहाँ पर ऑक्यूपेशन पूछा जाता है। ऑक्यूपेशन में से आप कौन सा काम करते हैं। अगर आप प्रोफेशनल हैं तो यहाँ पर प्रोफेशनल पर क्लिक करेंगे। सैलरीड पर्सन है, आप कहीं से सैलरी लेते हैं तो यहाँ पर सैलरीड पर क्लिक करेंगे। सेल्फ एम्प्लॉयड और यहाँ पर डिपेंडेंट का भी है तो यहाँ पर हमने सैलरी पर क्लिक किया है। इसी वजह से यहाँ पर गवर्नमेंट और भी यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं, प्राइवेट लिमिटेड भी। तो यहाँ पर मैं गवर्नमेंट जॉब करता हूँ, इसी वजह से यहाँ पर मैंने गवर्नमेंट को सेलेक्ट कर दिया है। उसके बाद से यहाँ पर सोर्स ऑफ इनकम के बारे में पूछा जाता है, तो हमने यहाँ पर सैलरी सेलेक्ट किया होता है, इसलिए यहाँ पर सैलरी एक ऑटोमेटिकली शो हो जाता है। उसके बाद से यहाँ पर एजुकेशन के बारे में पूछा जाता है, यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर आपको देनी होती है। यहाँ पर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं, ग्रेजुएट हैं या फिर अंडर ग्रेजुएट हैं, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होता है। उसके बाद से यहाँ पर आपकी इनकम रेंज पूछी जाती है, यानी कि आप वन ईयर में कितना इनकम कर लेते हैं। आपकी income range up to five lakh है, यानी कि फाइव लाख या फिर उसके अंदर में है, फाइव से टेन लाख है। यहाँ पर आपकी जो भी इन एनुअल इनकम होगी, यानी कि आप वन ईयर में जितना भी इनकम कर लेते होंगे उसको यहाँ पर अपना इंटर कर देना है, यानी कि उसको सेलेक्ट कर देना है।
अब यहाँ
यहाँ पर हमने सारी डिटेल को फिल कर दिया है। उसके बाद से यहाँ पर आपको कंटिन्यू का एक बटन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देंगे, कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद से यहाँ पर केवाईसी डॉक्यूमेंट टाइप में आधार कार्ड ऑटोमेटिकली सेलेक्ट रहता है एंड यहाँ पर हमारी आधार कार्ड की डिटेल्स हो जाती है, जिसकी केवाईसी डॉक्यूमेंट नंबर में यहाँ पर लास्ट डिजिट हमारे आधार कार्ड का शो हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपके डेबिट कार्ड पर जो भी आपका नेम प्रिंटेड होगा यहाँ पर शो हो जाता है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर पूछा जाता है कि चूज योर नॉमिनी। अगर आप नॉमिनी नहीं देना चाहते तो यहाँ पर आप I don't know पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप नॉमिनी देना चाहते हैं तो यहाँ पर आप नॉमिनी को सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको नॉमिनी देना है तो यहाँ पर आपको नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी पड़ेगी, जो कि यहाँ पर आपको एक कैलेंडर वाला आइकन मिल जाता है, इस पर क्लिक करके नॉमिनी के यहाँ पर आप डिटेल को दे सकते हैं। उसके बाद से यहाँ पर father's name and mother name आपको देना होता है। एंड उसके बाद से यहाँ पर नीचे की साइड की बात कर ले तो यहाँ पर आपको एक डाइजेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसमें यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जूनियर मैनेजमेंट, मिडिल मैनेजमेंट और सीनियर मैनेजमेंट। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप मिडिल मैनेजमेंट भी चाहें तो सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद से यहाँ पर नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पर अपने ऑर्गेनाइजेशन की नेम को एंटर कर देंगे और वहाँ पर उस जो ऑर्गेनाइजेशन को आप सेलेक्ट करेंगे उसमें यहाँ पर अपनी कितना दिन का आपका एक्सपीरियंस है उसको यहाँ पर देना होता है। एंड यहाँ पर सभी फील्ड्स मैंडेटरी है, तो यहाँ पर चलिए मैं डिटेल को फिल कर देता हूँ। उसके बाद से अब यहाँ पर मैंने डिटेल को फिल कर दिया है। अब यहाँ पर आपको कंटिन्यू का एक बटन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं उसके बाद से अब यहाँ पर आपका address line one, address line two और एड्रेस लाइन थ्री शो हो जाता है, जो कि यहाँ पर आपकी सारा डिटेल आधार कार्ड से ले ली गई है। अब उसके बाद से यहाँ पर आपका पिन कोड भी शो हो जाता है। एंड अब यहाँ पर आपको नीचे के साइड में एक स्टेट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर आपको अपनी स्टेट को सेलेक्ट कर लेनी है। इस पर आप क्लिक करके प्लीज सेलेक्ट योर स्टेट पर क्लिक जैसे ही करेंगे उसके बाद से अब यहाँ पर अपनी स्टेट, सिटी और यहाँ पर आपका जन्म कहाँ पर हुआ था उस प्लेस को यहाँ पर एंटर कर देना है, यानी कि उस जगह के को एंटर कर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं डिटेल को एंटर कर लिया हूँ। उसके बाद से अब यहाँ पर टैक्स रेजिस्टेंस से रिलेटेड कुछ जानकारी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पर पूछा जाता है कि टैक्स के बारे में, तो यहाँ पर आप दोनों पर यस कर देंगे, जो कि ऑटोमेटिकली रहता है, इसको यहाँ पर आप कर देंगे। ये टैक्स रेजिस्टेंस रिलेटेड होता है, जो कि आप सभी लोगों को पता होगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड में जो सेकंड ऑप्शन मिल रहा है, इसमें यहाँ पर पूछा जाता है कि is communication address same as permanent address, यानी कि यहाँ पर जो इस भी एड्रेस पर अगर आप रहते हैं वहीं आपके आधार कार्ड में भी एड्रेस दिया गया है, तब यहाँ पर आप यस करेंगे। अगर दूसरा एड्रेस है तो यहाँ पर नो पर क्लिक करके एंड दूसरे एड्रेस को जो भी आपका कम्युनिकेशन एड्रेस है उसको यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो यहाँ पर हम यस कर दिए हैं। उसके बाद से कंटिन्यू पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं अब यहाँ पर आपकी आधार कार्ड की डिटेल्स शो हो जाती है। यहाँ पर आपके आधार कार्ड में जो भी फोटो होता है वो शो हो जाता है। आपकी यहाँ पर पर्सनल डिटेल में आपका नेम और आपकी सारी डिटेल्स शो हो जाती है। यहाँ पर आप चाहें तो पेंसिल वाला आइकन पर क्लिक करके इसको एडिट भी कर सकते हैं। एंड नीचे की साइड में आएंगे तो यहाँ पर आपकी आपकी कंप्लीट एड्रेस, जेंडर एंड यहाँ पर जो भी आपका मतलब डेट ऑफ बर्थ होता है सारा कुछ शो हो जाता है। एंड यहाँ पर आप ICICI bank में जितना भी अभी तक अकाउंट आप ओपन करने का प्रोसेस कर रहे थे वो सारा कुछ यहाँ पर शो हो जाता है। सारा डिटेल यहाँ पर आपका अच्छे तरीके से शो हो जाता है। इसको आप एक बार अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। कहीं पर भी अगर आपको आपकी डिटेल सही से नहीं फिल हुई हुई तो यहाँ पर आप अपने पेंसिल वाला आइकन पर क्लिक करके एंड उसको एडिट भी कर सकते हैं। एंड यहाँ पर बताया जाता है नीचे की साइड में कि यहाँ पर ICICI bank आपके व्हाट्सअप के थ्रू भी कनेक्ट करेगी, जो कि व्हाट्सअप बैंकिंग की फैसिलिटी मिल जाती है। और भी यहाँ पर आपको बहुत सारा फैसिलिटी मिल जाता है ICICI bank की ओर से। अगर आप यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको फाइनल ओटीपी मिलता है। उसके बाद जैसे ओटीपी फिल करेंगे नेक्स्ट कर देंगे।
एंड यहाँ पर आपकी अकाउंट नंबर एंड आपकी डिटेल्स शो हो जाती है। लेकिन यहाँ पर इसी तरह से कि अकाउंट ओपन करने का प्रोसेस है, मैंने यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बता दिया है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। एंड यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर शो हो जाता है, उसी के जस्ट नीचे आपको वीडियो केवाईसी का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो अगर आप अपने अकाउंट का वीडियो केवाईसी करना चाहें तो वहीं से क्लिक कर सकते हैं, जो कि इस रिलेटेड में एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि ICICI bank अकाउंट का वीडियो केवाईसी प्रोसेस कैसे होता है एंड यहाँ पर इसके लिए क्या क्या, क्या जरूरत पड़ती है, किन किन डॉक्यूमेंट के थ्रू हमारा केवाईसी ICICI bank में होता है। वीडियो केवाईसी के थ्रू आपका फुल केवाईसी होगा ICICI bank में। तो यहीं पर हम इस वीडियो को खत्म करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं फिर से किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and अपना ख्याल रखिए। Stay home, stay.